हेलो एवरिवान कैसे हो आप आप सब ठीक होगे आज जो है वह हम एक डियाइवाइ स्क्रब बनाने वाले हैं इसके लिए हमें बस चाहिए चार चीजे ऑल्यू ओईल एलोएरा जेल एक है हनी यानिके शहद और सबसे में इंग्रिडेंट है हमारा चावल का पिसा हुआ आटा यानि के राइस फ्लावर हाँ यही हम आज अ स्क्रब यूज करने वाले हैं तो इसमें अगर आपकी स्कीन ओईली है तो आप यह ओईल जो मैंने आड करा है वो स्कीप कर सकते हो अधर्वाइस दोनों बाकी मतलब अलोएरा जेल और हनी यूज कर सकते हो लेकिन फिर आपको अलोवेरा जेल की कॉंटिटी थोड़ी सी जादा हो लेनी होगी क्योंकि वह स्कीन पर मतलब जो हमने राइस फ्लावर लिया है वह ज्यादा मतलब हाड़ फील ना हो पस इसे मिक्स करना है अच्छे से और अपने स्कीन पर लगाना है बनाना बहुत ही आसान है और इसके रि होते हैं और उसी के साथ उसके जो मतलब केमिकल स्यूज होते हैं केमिकल रियक्शन होते हैं हमारे स्कीन के लिए वह ज्यादा इफेक्ट इफेक्टिव तो होते हैं लेकिन वही है केमिकल और एक्सपैंसिव वह दोनों चीज़े उससे होती है अग यह हम जो डियाइवाइस जानी से हो जाता है लेगाना भी बहुत ही आसाने आप जो गरते हो वैसे ही लगाना है बस थोड़ा सा हल के हातों से मसाज करना एके जादा मतलब आपको चुब ना जाए को अगर आपकी जैसे मेरे को पीमपल्स और आपको यह रहागत आपint अगर को है तो और अवकषर मेरे पर दो और ये स्क्रब, आप लिप से भी यूज करते हो, हाँ बिल्कुल मैंने सही कहा, लिप्स पे भी आप यूज कर सकते हो, क्या होता है, इसमें हमारे जो हनी और अलो वेरा यूज कर आए, वो हमारे लिप्स को लाइटनिंग करने में, बहुत जब्स जदा है, आप को जैसा effect मिलता है इससे मतलब ऐसा लगता है कि आप लाइक पारलर से ओख clean up वगेरा करवाते हो exactly वही वाला effect आपको मिलता है राइस प्लावर के मतलब benefit swap सब जानते हैं मतलब हमारे skin के लिए कितने सारे हैं उसी तरह aloe vera gel honey भी मतलब हमारे skin को glow करने में health करता है बस अगर natural glow चाहिए तो थोड़ा सा time तो लगता है time थोड़ा जाता है लेकिन इसके effect long lasting रहते हैं ना कि chemicals वाले जो हम scrub use करते हैं उसकी तरह i hope कि ये वीडियो आपके लिए helpful रही हो वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को like जरूर करना और share तो बिलकुल करना thank you